मंत्री परिशत के मेरे साथ ही स्रिमान सुरेश प्रभू जी, स्रिमान हर्दिप सीम पूरी जी, स्रिमान स्रियार चौदरी जी, सचीव डियाइपीपी स्री रमेश अभिशेग जी यहां उपस्तित, उद्योग और व्यापार जगत से जुड़े मेरे सभी भाई और बेहनों पुरा देश गनपती पूजा में व्यस्त है, हर किसी के घर में गनपती बापा का आगमन हुआ है और हर सुबकारिय को मंगल बनाने के लिए भगवान गनेश को स्मरण करके आगे बढ़ते हैं भव्य और दिव्य भारत के इस बड़े प्रतीक न्यू इंडिया के एक अहम सेंटर के निर्मान का आज स्री गनेश करने का एक बहुत ही उपयूगत आउसर है देश की आर्थिक उन्नती सांस्कृतिक समरुद्धी प्रकृती के प्रती हमारी संबेदन चिलता और उसकी पहचान इंडिया इंट्रनेशनल कन्वेंशन एंड एक्स्पो सेंटर यानि आई आई सी सी उसमें हम भली भाती अनुभव कर पाएंगे ये सेवा सवासो करोड देश वासियों की इस भावना का प्रगटिकरन है जो दुनिया में भारत का आज जो रुत्वा बन रहा है भारत का जो स्थान बन रहा है उससे वो अनुरूप है करीब करीब 26 हजार करोड की लागत से होने वाला ये निर्मान इस देश के 80 करोड युवाओं के एटिटूड और एनरजी का एक सेंटर बनने वाला है ये सरकार के उस वीजन का हिस्सा है जिसके केंद्र में वर्ल्ड क्लास इंफर स्क्टर और इज अब डूइंग बिजनेस है और जैसा कि अभी इने एक फिल्म के माध्यम से और बाहर 3D मॉडल के माध्यम से भी विस्तार से पताया गया कि ये सिर्फ एक कन्वेंशन सेंटर एक एकस्पो सेंटर ही नहीं है बलकि देश और दुनिया के व्यापार कारोबार का एक जीता जागता वाइबरन केंद्र होगा एक प्रकार से दिल्ली के भीतर ही एक मीनी सिटी होगा एक ही केंपस में कन्वेंशन हॉल, एक्सपो हॉल, मिटिंग हॉल, होटेल्स, मार्केट, दफ्तर, रिक्रियेशन एसी तमाम सुविधाएं एकी स्थान पर विक्सित होने वाली है अब देश की राजनदानी में अंतर राश्टियेस्तर के बड़े आयोजनों के लिए हमें जो बार-बार सोचना पड़ रहा है कि करें या न करें दुनिया भर के लोगों को बुलाएं या न बुलाएं उस उल्जन में से हम बार आ जाएंगे यहां बनने वाल यह कन्वेंशन हाल एक ऐसी जगा बन रही है जहां दस हजार लोगों के बैठने की सुविदा होगी बैठने की कैपसिटी के लिहाँ से यह दुनिया के टॉप फाइव और एशिया के टॉप थ्री कन्वेंशन हाल में गिना जाएगा सबसे अहम बात यह है कि बीते चार वर्सों में जो सबसे बड़े काम करने की एक परंपरा विक्सित हुई है उसकी कड़ी को यह और विस्तार देने वाला है कि यह भारत का सबसे बड़ा कन्वेंशन और एक्स्पो सेंटर होने वाला है साथ्यों इस सरकार ने देश के विकास के लिए अभुत्पुर्व योजनाओं का पर कारिय शुरू किया सबसे लंबी सुरंग बनाने का काम या सबसे लंबी गैस पाइपलाइन बिछाने का काम हो या समंदर पर सबसे लंबा पूल बनाने का काम हो या सबसे बड़ी मोबाइल मैनिपैक्टरिंग यूनिट बनाने का काम हो देश के हर गाउं तक ब्राडबेंड कनेक्टिविटी का काम हो देश के हर गाउं और हर परिवार तक बिजली पहुँचाने का काम हो सबसे बड़े financial inclusion का movement हो ग्रामिंट खेतर के सबसे बड़े banking network इंडिया post payment bank को बनाने का काम हो GST के रूप में सबसे बड़े indirect tax report का काम हो सबसे बड़ा जनांदोलन चलाने का काम हो और आप देश और दुनिया की सबसे बड़ी health care scheme आईश्मान भारत का बिड़ा उठाने का काम इसी सरकार ने किया यह कुछ उदारन है सिर्फ देश के physical और social infrastructure को नई दिशा देने वाले project ही नहीं है बलकि 21 सदी के भारत न्यू इंडिया की speed, scale और skill के प्रतीक है साथियों आज देश में हर हिस्से में जो विश्वस तरिय व्यवस्ताय तैयार की जा रही हैं उनमें IICC का नाम जुडने वाला है हर आधुनिक technology से लेश पूरे परिशर में देश दुनिया के business leader के लिए वो तमाम सुविदाय होगी जिसकी अपेश्या वो दुनिया की छठी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता से करता है वो अर्थ व्यवस्ता जो आठ प्रतिसत से अधिक की गती से विकास कर रही है जो आने वाले पांच साथ वर्षों में फाइव ट्रिलियन तो आगले एक देड़ दसक में टैन ट्रिलियन डॉलर के लक्ष को ले करके तेज गती से आगे बढ़ रही है मुझे जान करके खुशी है कि ये परिशर याता याती आदूनिक सुविदाओं से वैल कनेक्टेड होगा हाइस्पिन मेट्रो से ये सीधे एरपोर्ट से कनेक्टेड होगा मिटिंग हो बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर्स हो इवेंट मैनेजमेंट सर्वीस हो मनोरजनेर हो शॉपिंग हो या फिर तूरिजम से जुड़ी व्यवस्ताएं सब एक स्थान पर उपलब्द होगी ये प्रोजेक्ट सरकार के उस संकल्प का हिस्सा है जिसके तहट बारत की ग्रोस स्टोरी से जुड़े हर इंफ्रास्ट सेक्टर को मजबूत किया जा रहा है भाई और भेनों हम दुनिया में कहीं भी जाए अक्सर देशने को मिलता है कि छोटे छोटे देश भी बड़ी बड़ी कांफरेंस रखने की ख्षमता रखते हैं इस तरह की आधुनिक व्यवस्ताओं के निर्मार की वज़ा से कई देश कांफरेंस टूरिजम के हब बन चुके हैं लेकिन हमारे हाँ बरसों तक इस दिशा में सोचा ही नहीं गया बड़ी बड़ी कांफरेंस को या हमारे ट्रेड फैर लगाने हो तो आम तोर पर गुम फिर करके एक ही जगा प्रगति मैदान बड़ महीं पर सब कुछ सिनित हो गया और वो भी अपनी उर्जा खोच चुका था अब ये सोच बड़ी है और उसी का परणाम आज का ये आयोजन है देश की राज़ान दिल्ली में ही नहीं बलकि अन्य राज्यों में भी आयाए सिसी जैसे सेंटरों का निर्मान बिजनेस कल्चर से जुड़े एक एहम पक्ष को बजबूत करेगा हमारे देश में कान्फरेंस टूरिजम का एक एको सिस्टिम लेवलप करेगा अंतर राष्टी एक स्तर की समीच बड़ी-बड़ी कंपनियों के एन्यूल जनरल मिटिंग्स सरकार के तमाम विभागों के कारका इस तरह के सेंटरों में आसानी से हो सकेंगे ये आधुनिक कन्वेंशन सेंटर कहीं न कहीं इज ओफ लीविंग को भी बढ़ाएगा पंडाल की चिंता नहीं पानी बिजली की चिंता नहीं मौसम की डर नहीं एक रेडी टू यूज सिस्टिम होगा जो जादा से जादा लोगों को इस्तमाल के लिए आसानी से सुलब होगा बिजनेस अक्टिविटी हो कल्चरल अक्टिविटी हो जब शहर में इस तरह की गतिविद्यों के कैंदर होगे तो पूरे शहर को उसका लाब मिलता है ये कर्वेंशन सेंटर शहरों की पहचान भी बनेंगे साथियों IICC इन्डिया की क्रेडिबल स्टोरी को अंतर राश्टियस तर पर चमक देने वारा एक अच्छा माध्यम बनेगी मैं उमीद करता हूँ कि जब ये बन करके तयार होगा तो कान्फरेंस टोरिजम M.I.C. यानि मिटिंग, इंसेंटिव, कॉन्फरेंसिज एंड एग्जिबिशन के एहम डेस्टिनेशन के रूप में भारत की पहचान को एक नई ताकत मिलेगी IICC के रूप में देश के व्यपारियों, उद्द्यम्यों, कारोबारियों को अंतरराष्टिय मार्केट में अपने प्रोड़क को दिखाने उसकी पहचान को स्थापित करने का आशान साधन भी होगा विशेश तोर पर देश के छोटे और मजले उद्द्यमी अपने प्रचार प्रसार पर उतना खर्च नहीं कर पाते हैं उनके लिए ये महत्वपुन मंच सिद्ध होने वाला है वो यहां आंतराष्टिय बायर्स और सेलर्स से सिदा समवाद कर पाएंगे आंतराष्टिय स्तर की टेक्नलोजी के बारे में भी वो आशानी से जान पाएंगे और अपने उद्योग को उसी हिसाब से वे अपडेट कर पाएंगे यह सुविदा सरकार के उन प्रयासों को बल देगी जिसके तहट MSME यहनि Medium and Small Scale को ससक्त किया जा रहा है इतना ही नहीं स्टार्ट अप के लिए भी यह बहुत बड़ी सुविदा खड़ी होने वाली है स्टार्ट अप के लिए सबसे बड़ी समस्या अपने आइडियाद को निवोईशोंत कों तक पहुचाने की होती है देश के इनोवेटिव यूद के लिए यह बहुत बड़ा प्रेट्वाम बनेगा यहाँ आइडिया और इनोवेशन की चर्चा से लेकर फंडिंग और ब्रांडिंग की मार्केटिंग तक आसानी से की जा सकेगी यह इसलिए भी अहम है क्योंकि आज भारत स्टार्ट अप के खेत्र में दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा इकोसिस्टिम बन चुका है आज हमारे युवा दस हजार से अधिक स्टार्ट अप पर काम कर रहे हैं ऐसे में ये आधुनिक लवस्ता समाज के हर वर्ग हर स्टर को लाब पहुँचाएगी बड़ी बात ये भी है कि ये सेंटर देश के पांच लाग युवा साथियों को रोजगार के आउसर देने वाला है ये सिर्फ देश की आर्थिक और सांस्कृतिक शक्ति के प्रदर्शन का ही नहीं ये स्थान बलकि ये लाखों गरीब मद्यमबर्थ परिवारों के जीवन को नई दिशा देने वाला प्रोजेक्ट देश के ट्रेनिंग इस्टिटूट, स्कील सेंटर्स या फिर किसी स्कूल कालेज में पढ़ाई करने वाले नौजवान के आकांख्षाओं को ये बदलने की ताकत रखता है भाई और भेनों, IACC, इन्फास्ट्रेक्टर के उन तमाम बड़े प्रोजेक्ट का विस्तार है जिनको बीते चार वर्षों में जमीन पर उतारा गया है एज़े प्रोजेक्ट्स ने लाखो युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर बनाए है सर्वीस हो, क्रिशी हो या फिर मैनुफेक्टरिंग हर सेक्टर में बड़ी मात्रा में रोजगार पैदा हो रहे रिपोर्ट्स बताती हैं कि देश के आईटी सेक्टर में भी रोजगार निर्मान में जबर्दस वृद्धी देखने को मिल रही है रिटेल के छेत्र में अभुत्पुर्वा अउसर बन रहे हैं अकेला ई-कॉमर्स सेक्टर ही पचास अरब डॉलर से अधिक का रिवन्यू जनरेट कर रहा है जितना ये व्यापक हो रहा है उतना ही अधिक रोजगार भी दे पा रहा है साथियों सर्विस के साथ साथ मैनुफेक्टरिंग सेक्टर भी आज मेक इन इंडिया की सक्ति से आगे बढ़ रहा भारत आज मोबाइल मैनुफेक्टरिंग का हब बन रहा जिससे देश के चार साड़े चार लाग से भी अधिक युवाव को बिते चार वर्षों के दावरान रोजगार से जोड़ा गया आज सिती ये हैं कि हम मोबाइल एक्षपोर्ट तो करी रहे हैं साथ में 80% मोबाइल फोन देश में ही बन रहे हैं इससे विदेशी मुद्रा के रूप में तीन लाग करोड रुपे की बचत देश को हुई है साथियों पिछले चार वर्षों में देश में ट्रांस्परन्ट और मेरिट बेज बिजनेस का उत्तम माहोल तयार किया गया है आज देश का टेलिकॉम सेक्टर पांच्छा वर्ष पहले के अंधरे से बहार आ चुका है आज देश के सबसे तेज बढ़ते सेक्टर से में शामिल हो गया है देश अब 5G नेटवर्ग इंफास्टेकर के तरह तेजी से बढ़ रहा है पारदर्शी टेंडरिंग व्यवस्ता और डिजिटल इंडिया भ्यान से इसको अभुद्पुर्व गती मिली है आज वाइस कॉल करीब करीब फ्री है और एक जीबी 4G डेटा दाइसो तीन सो रुपे से घटकर उननीस बीस रुपे तक पहुँच गया यानि देश के सामान निव्यक्ति को इंटरनेट की ताकत मिली है तो इंडिस्ट्री को व्यापार के नए अवसर उपलब्द हुए है टेलीकॉम के साथ साथ देश का टूरिजम सेक्टर भी निरंतर विकास के नए किरतेमान गड़ रहा है देश में रोजगार के लाखों अवसर निर्मित कर रहा है साथियों देश व्यवस्ता से चलता है संस्तानों से आगे बढ़ता है और ये दो-चार महेने दो-चार साल में नहीं बनती ये वर्षों के सतत विकास का परणाम होती है और इसमें बहुत महत्वपण होता है कि फैसले समय पर लिये जाएं और इन्हें बिना ताले लागू किया जाए अब ये छोटे बैंकों के मर्जर का फैसला ही लीजिए दर्जनों सरकारी बैंकों की क्या आवश्यक्ता है इसको लेकर साहों से हम डिबेट सुनते आ रहे हैं करीब डाइट दसक पहले इसके बारे में कदम उठाने की बात शुरू हुई थी लेकिन इस दिशा में आगे बढ़ने का साहस पहले भी चर्टा हुई किसे न नहीं जुटा पहुए लेकिन बीते पचात महिने इसके गवाह है कि एंडिये की ये रास्त सरकार रास्त हित में लिये जाने वाले कठीन फैसले लेने में कभी पीछे नहीं रहती है जो वर्सों से लटके फैसले थे उनको पूरी शक्ति के साथ जमीन पर उतारा गया पहले स्टेट बैंक अब इंडिया में छोटे बैंकों का मर्जर किया गया और अब तीन और बैंकों को एकी बैंक में मिलाने का फैसला लिया गया और मुझे याद है तिन चार साल पहले जब रिख्वाम की चर्चाए होती थी तो कुछ लोग बढ़ चड़ करके लिखते थे अगर मोधी बैंकों का मर्जर करके दिखा दें तो हम मानें के मोधी कुछ कर रहा है अब जब हो गया है तो पताने उनके कलम को निंद आ गई है चुप हो गय है जीस्टी हो डीमोनिटाजेशन हो बेनामी संपति कानून हो इंसल्वन्सी कोड हो भगोडे आर्थिक अपरातियों से जुड़ा कानून हो तीन लाग से अधिक संदीत कंपनियों का रजिश्टन रद करना हो ये सभी फैसले इमानदार और पारदर्थी बिजनेस एंड़मार्मेंट के बनाने के लिए सरकार की प्रतीबत दता के ये जीते जाकते उदाहारन है साथियो देश्टन में पिछले चार वर्षों में चोथ तरफा विकास इसलिए संबभ हो पाया उनी संसादनों उनी संसादनों के रहते सरकार बहतर काम इसलिए कर पाई क्योंकि राश्ट रहित को सर्वो पर ही रखा गया व्यवस्ताओं को सही दिशा की तरफ मोड़ा गया साथियों में आपको भी स्वाद जलाता हूं कि जनहित में मुश्किल से मुश्किल फैसले लेने का ये सिलसला जारी रहेगा आज देश में चुनावतियों के बावजुद बारत की अर्थबवस्ता की नीव दिनों दिन मजबूत होती चली जा रही है फंडामेंटल्स मजबूत है निर्यात को निरंतर प्रोट्शाइद किया जा रहा है आने वाले समय में ग्लोबल ट्रेड को जीडीपी का 40 प्रतिशत तक करने के लिए एक विश्त्रत योजना पर काम चल रहा है साल 2025 तक जीडीपी को 5 ट्रिलियन डॉलर तक ले जाने के जिस लक्ष को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं उसमें एक ट्रिलियन डॉलर मैनुफेक्टरिंग और अग्रिकल्चर का हो इसकी तरफ भरपूर प्रयास किये जा रहे हैं इस सरकार की कोशी का कही अवसर है कि इस अब डॉइंग बिजनेस की रेंकी में भारतें चार वर्षों में 42 अंकों का सुधार किया है ये भी अपनी तरह का एक रिकॉर्ड है अब तो राज्यों में भी एक कंपिटिक्शन शुरू हुआ है कि कौन अपनी रैंकिंग तेजी से सुधारता है इज अब डॉइंग बिजनेस की इस परदा लोगों की इज अब लुइंग को भी बढ़ा रही है रिफार्म की जो हमारी यात्रा है वो अब जिला स्तर पर तैसिल स्तर पर पहुंचाने की कोशित है अज जिला स्तर पर भी इज आप डूइंग बिजनेस के पहलों पर ध्यान दिया जा रहा है इसके लिए एक पूरे एक्षिन प्लान पर काम हो रहा है सरकार का प्रयास है कि आने वाले समय में जीलों के जीडिपी में दो से तीन प्रतिशत की वृद्धी कैसे हो उसके तरीके क्या हो, इनिसेटिव क्या हो, प्रायॉरिटी क्या हो सरकार की सोत रही है कि अगर रिफॉर्म को स्थाई बनाना है तो जमीन पर उसका असर दिखना चाहिए सात्यों हमारे देश जितना बड़ा है हमारे देश पे जितने युवा है उतने ही हमारे देश के बड़े सपने का इसको पूरा अधिकार है उन सपने देखने का अधिकार है उन सपनों को सक्ल देने का अधिकार है इनको साकार करने में मदद करने की जिम्मेदारी सरकार के साथ साथ देश के उद्योग जगत की आप सभी की भी है मुझे विश्वास है कि हम सभी मिलकर न्यू इंडिया की युवा आकांच्छाओं को बल देने में पूरी शक्ती से काम करेगे आने वाले एक देड़ वर्स के भीतर आया इस सिसी का पहला चरण पूरा करने का प्रयास है इसके निर्मार से जुड़ी और उसके जुड़े हुए लोगों को मैं बहुत बहुत शुब कामना है देता हूँ और मुझे अभी बताया गया कि अभी इस परिश्यर में करीब करीब डाई हजार लोग अल्रेडी काम कर रहे हैं याने सिलान न्यात की विधी से पहले काम का पूरा खाका तयार करके काम को आगे बढ़ाया जा रहा है मुझे विश्वास है कि जिन सपनों को ले करके हम चले हैं और बदलते हुए विश्व में ग्लोबल एकोनोमी के यूग में भारत भी हर प्रकार से अपने आपको न सिर्फ रिलेवन लेकिन एक लीडर रोल में अपने आपको प्रस्तूत करने का सामर्त लेकर के आगे बढ़े इनी सपनों के लिए साथ आगे बढ़ना है तब मैं फिर एक बार इस पूरी टीम को इस काम को समय पर उत्तम तरीके से उत्तम निर्मान कारिये के साथ उत्तम गती देते रहे यही मेरी शुप कामना है बहु अजया करने आपको जह एको प्रस्तूत करने चार्व थिए बढ़ना है।